नमस्कार दोस्तों, हरे कृष्णा, राधे राधे। Vrat Vidhi Upay में सभी लोगों का स्वागत करती हूँ। दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? और आज जो है हम बात करेंगे छठी उत्सव के ऊपर। बहुत लोगों का क्वेश्चन आ रहा था छठी उत्सव क्या है और कब मनाया जाएगा। तो कोई बच्चा जब जन्म लेता है घर पर तो उनका छठवें दिन जन्म, जिस दिन जन्म हुआ उस दिन से लेके छठवें दिन के दिन जो है छठी उत्सव मनाया जाता है। भगवान श्री कृष्ण का भी हम छठी उत्सव हर साल बड़े ही हर्ष उल्लास के साथ मनाते हैं। इस तिथि में दान का सबसे बड़ा महत्व होता है। वैसे दान का देखा जाए तो हिंदू शास्त्र में हमेशा से ही महत्व बहुत ज़्यादा होता है। नंद महाराज ने श्री कृष्ण भगवान का किसी भी त्यौहार में, चाहे वो बर्थडे हो, चाहे वो छठी उत्सव हो, और जो भी उनके रिलेटेड जो भी त्यौहार आता था ना, तो नंद बाबा बहुत दान करते थे और उसका पुण्य फल क्या हुआ आप सभी को पता है। भगवान श्री कृष्ण उनके उनके घर में आए हैं और उनके साथ अपने जीवन बिताए हैं। तो इससे बड़ा खुशी की बात और क्या होता है। तो छठी उत्सव जो होते हैं हम मनाएंगे इस साल 24 अगस्त को। दिन रहेगी 24 अगस्त, आप दिन का नोट कर लीजिए। और समय क्या रहता है, छठी उत्सव दोपहर के 12 बजे के बाद मनाया जाता है। शाम को मनाया जाता है कई जगहों पे और कई जगहों पे दोपहर को 12 बजे के बाद मनाया जाता है, क्योंकि छोटे बच्चे हैं और कुछ रीति रिवाज इस तरह से होते हैं जो सुबह सुबह हमें बच्चों को इस तरह से स्नान आदि हम नहीं करवा पाते हैं। तो इसी भाव को ध्यान में रखते हुए ये इस त्यौहार को 12 बजे के बाद मनाया जाता है। तो देखिए, बहुत लोग जो है ना, सभी लोगों के लिए नहीं है ये नियम, अपने अपने भाव भक्ति की बात होती है। तो बहुत लोग जो है जिस दिन से कृष्ण जन्माष्टमी होते हैं उस दिन से लेकर छठी के दिन तक कोई भी अन्य भोग नहीं लगाते हैं। सिर्फ दूध, फल, मिठाई इत्यादि भोग लगाते हैं और किसी भी प्रकार का चावल का या किसी तरह का अन्न का भोग नहीं लगती है। तो बहुत जगह पे इसलिए छठी के दिन भी छप्पन भोग बनाया जाता है। लेकिन आप अपने सामर्थ्य के हिसाब से आप जितना हो सके उतने हिसाब से आप पूजा कर सकते हैं। पूजा का क्या विधि विधान रहेगा, नियम क्या रहेगा, बहुत जल्दी चैनल पे आ जाएगी, बहुत जल्दी आ जाएगी, सारे नियम कानून के साथ आ जाएंगे। जैसे हमने जन्माष्टमी का हर एक डिटेल्स जाना, उसी तरह से हर त्यौहार का हर एक डिटेल्स हम जानेंगे। तो दोस्तों इसलिए जुड़े रहे साथ में कान्हा जी के तरफ से और मेरे तरफ से सभी लोगों को हैप्पी जन्माष्टमी। कैसे रही आप सभी का जन्माष्टमी कमेंट करके ज़रूर बताना। तो दोस्तों छठी की वीडियो आने के लिए इंतज़ार करें और बहुत जल्दी एकादशी की वीडियो भी आने वाली है, तो आप जुड़े रहे चैनल के साथ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे।